उपमंडल बल्ह के डडौर में एक गन्ने की जूस की मशीन में बच्चे का हाथ आने से वह गंभीर रूप से घायल हो गया है। घायल अवस्था में उसके पिता ने उसे लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज नेरचौक पंचायत, जहां से उसकी स्थिति को गंभीर देखते हुए उसे शिमला रेफर कर दिया गया है। जानकारी के अनुसार गन्ने के जूस की मशीन में एक 11 वर्षीय बच्चे योगेश कुमार का हाथ आने से वह घायल हो गया है। बच्चा डडौर में गन्ने के मशीन लगाने वाले अपने पिता को खाना लेकर आया था। बच्चे का ध्यान इधर उधर हो गया और हाथ मशीन के ऊपर लग गया, जिस- जिससे चलती हुई मशीन ने उसका हाथ अंदर की ओर खींच लिया। योगेश के पिता हेमराज ने जल्दी से मशीन बंद करके घायल योगेश को लाल बहादुर शास्त्री अस्पताल उपचार हेतु लाया, जहां पर चिकित्सकों ने उसकी हालत को देखते हुए प्राथमिक उपचार करने के बाद शिमला रेफर कर दिया है। हेमराज नगर परिषद नेरचौक के डांबा का निवासी है तथा रोजाना डडौर पुल के पास गन्ने की मशीन लगाता है। गरीब परिवार होने के कारण मेहनत मजदूरी करके तथा गर्मियों में गन्ने के जूस बेचकर परिवार का पालन पोषण करता है। हेमराज ने बताया कि योगेश दोपहर को खाना लेकर आया। स्कूल में छुट्टियां होने के कारण वह थोड़ी देर मेरे पास बैठ गया। मशीन चल रही थी और उसका ध्यान भटक गया तथा हाथ मशीन के ऊपर लगे, उसका हाथ अंदर की ओर चला गया। बड़े मुशक्कत से हाथ को छुड़ाया तथा अस्पताल में लाया गया। बल्ह पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर कार्रवाई कर रही है।